कोरोना के खिलाफ लड़ाई में भारत को एक और हथियार मिल गया है। स्वदेशी कंपनी zydus cadila ने अपनी Corona Vaccine ZyCoV-D की सप्लाई शुरू कर दी है। ये वैक्सीन 12 साल और उससे ऊपर के लोगों को दी जाएगी। हालांकि भारत में इसे 18 साल से ऊपर के लोगों को ही लगाई जाएगी। इस वैक्सीन की खास बात यह है कि इसमें सुई का इस्तेमाल नहीं होगा, यानी ये वैक्सीन नीडल फ्री वैक्सीन है। इसे बिना सुई के ही दिया जाएगा। इसके अलावा ये वैक्सीन तीन डोज वाली है, जो इसे बाकी वैक्सीन से अलग बनाती है। zydus cadila की वैक्सीन zycov-D को केंद्र सरकार ने पिछले साल अगस्त में ही मंजूरी दे दी थी। हालांकि अब तक इस वैक्सीन का इस्तेमाल नहीं हो पाया था। zycov-D की खास बातें। तीन डोज वाली वैक्सीन। अभी तक दुनिया भर में जितनी वैक्सीन लगाई जा रही हैं वो या तो सिंगल डोज है या डबल डोज, लेकिन zycov-D पहली वैक्सीन है जिसकी तीन डोज लगाई जाएंगी। नीडल फ्री वैक्सीन, इसमें सुई का इस्तेमाल नहीं होगा, इसे जेट इंजेक्ट से लगाया जाएगा। इसमें वैक्सीन को हाई प्रेशर से लोगों को स्किन में इंजेक्ट किया जाएगा। इस डिवाइस का आविष्कार 1960 में हुआ था। डीएनए बेस्ड वैक्सीन, ZyCoV दुनिया की पहली डीएनए बेस्ड वैक्सीन है। अभी तक जितनी भी वैक्सीन है वो एमआरएनए का इस्तेमाल करती हैं, लेकिन ये प्लाज्मिड डीएनए का इस्तेमाल करती है। स्टोरेज भी आसान, बाकी वैक्सीन की तुलना में इसका रखरखाव ज़्यादा आसान है। इसे दो से आठ डिग्री सेल्सियस पर लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है। इतना ही नहीं, 25 डिग्री सेल्सियस तापमान में भी इसे चार महीने तक रखा जा सकता है। इस वैक्सीन के तीन डोज 28-28 दिन के अंतर से लगाए जाएंगे। पहली डोज के बाद दूसरी डोज 28 दिन बाद और तीसरी डोज छप्पन दिन बाद लगाई जाएगी। कैसे काम करती है ये वैक्सीन? जैसे कि पहले बताया गया कि zycov-D एक प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन है। ये वैक्सीन शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जेनेटिक मटेरियल का इस्तेमाल करती है। अभी जो वैक्सीन है वो एमआरएनए तकनीक का इस्तेमाल करती है। इसे मैसेंजर आरएनए कहा जाता है। ये शरीर में जाकर कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी बनाने का मैसेज देती है। वही प्लाज्मिड इंसानी कोशिकाओं में मौजूद एक छोटा डीएनए मॉलिक्यूल होता है जो आमतौर पर बैक्टीरिया सेल में पाया जाता है। प्लाज्मिड डीएनए शरीर में पाए जाने वाला वायरल प्रोटीन में बदल जाता है। इससे वायरस के खिलाफ मजबूत इम्यून रिस्पॉन्स पैदा होता है। इस तरह की वैक्सीन की खास बात यह होती है कि इन्हें कुछ ही हफ्तों में अपडेट भी किया जा सकता है। अगर वायरस म्यूटेट करता है तो इसे चंद हफ्तों में बदला जा सकता है। डीएनए वैक्सीन को ज़्यादा असरदार और मजबूत माना जाता है। अब तक स्मॉल पॉक्स समेत कई बीमारियों की जो वैक्सीन मौजूद है वो सभी डीएनए पर आधारित हैं। केंद्र सरकार ने इस वैक्सीन के एक करोड़ डोज ऑर्डर किए थे। इसकी सप्लाई कंपनी ने शुरू कर दी है। ये वैक्सीन अभी सरकार की ओर से मुफ्त दी जाएगी। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।